हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप लोग सब बहुत खुश होंगे और सर इस समय अपने हेल्थ का बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान रख रहे होंगे। सर इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो शेयर करना चाहता हूँ जो मुझे अपने फ़ोन में मिला थैंक्स टू गूगल फोटोज़, जो वो खोज खोज के आपको मेमोरीज दिखाते हैं, जिसकी वजह से मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि कितना इंपॉर्टेंट डेट है मेरे लिए 23 जनवरी 2019। सर कौन सा दिन है ये? ये वो दिन है जिस दिन मेरे CA Final का रिजल्ट आया था और ये वो दिन है जिस दिन मैं सिद्धि विनायक मंदिर में सुबह बैठा हुआ था कि हे भगवान बस ऑडिट में पास करा देना और दोनों ग्रुप में मिला के 400 नंबर दे देना। और उसी के कुछ घंटों बाद जब मुझे पता चला कि रिजल्ट्स आ गए हैं and I have secured a rank, तो उसका एक वीडियो है जब मैं अपने hostel वापस गया तो। लेकिन वो वीडियो दिखाने के पहले आपको मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूं कि just a little bit about it. मैं RVG Hostel में रहता था, जो राजस्थानी विद्यार्थी गृह करके एक बहुत फेमस hostel है मुंबई में, जहाँ पे पूरा राजस्थान अगर मुंबई जाता है तो वो वहीं मिलते हैं और आधे से ज़्यादा लोगों को पता भी होगा। अब उस hostel में जब मैंने आई हुआ ये था कि Jan 2019 में रिजल्ट आया था, लेकिन उसके एग्जैक्टली एक साल पहले Jan 2018 में I was suspended along with four other friends of mine for some reason which I don't remember. I remember, but they called it non-human. I don't know what that meant, but उन्होंने बोला ऐसी हरकतें इंसान नहीं करते हैं। हमने बेसिकली सर हमने एक फ्रेंड का बर्थडे सेलिब्रेट किया था, थोड़े तरीके से सेलिब्रेट किया था जो उनको पसंद नहीं आया, तो they had suspended me off the out of the hostel. And मेरे पास उस दिन का एक बहुत इंटरेस्टिंग पिक्चर भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये पिक्चर है उस दिन का जिस दिन हमको निकाला गया था। पता नहीं क्या जोश में थे हम लोगों ने, 5 लोग थे हम, एक जना मिसिंग है, वो 2 दिन पहले ही चला गया, बोले तुम क्या निकालोगे, हम खुद ही चले जाएंगे। 7 दिन के लिए सस्पेंड हुए थे सर। हम बाहर आकर के फोटो खिंचा रहे थे, फोटो वोटो खिंचा करके आराम से सस्पेंड हुए। इतना आसान था नहीं जितना तुम सोच रहे हो, क्योंकि उन्होंने पूरा बोला था पैक करके hostel छोड़ दो और 7 दिन बाद फिर सारे सामान लेके वापस आना। और मुंबई ऐसी जगह है नहीं जो तुम्हारे पास you know 7 दिन के लिए ऐसे ही कहीं भी चले जाओ। But the point is that ये वो दिन था सर जब हम सस्पेंड हुए थे। अब इसके एक साल बाद की कहानी मैं पहले आपको वीडियो दिखाता हूँ। इसी hostel के कंपाउंड में पीछे जो आपको गेट दिख रहा है उसी के अंदर कंपाउंड का वीडियो है सर। ये देखिए वीडियो, फिर मैं आपको आगे की बात बताता हूँ।
हाँ जी सर, तो अब आप सोच रहे हो कि सर इनमें से आप कौन हो, ये वीडियो है क्या? तो ये वीडियो उस दिन का है सर जिस दिन मुझे रिजल्ट में रैंक आई थी, और मैं रैंक जिस दिन जिस समय कॉल आया था उस समय मैं बाहर था hostel के, करीबन दोपहर के समय रिजल्ट आया था। और जब रिजल्ट आया उसके बाद मुझे hostel से कॉल आया कि hostel आ जाओ, we want to celebrate your position. Then I went back to the hostel and sir just to share experience, nothing to brag, nothing to show. And fortunately और unfortunately this doesn't happen to every rank holder also, because जैसे अभी का सिनेरियो देख लो, अब जो रैंक होल्डर है उस hostel से, hostel में कोई है नहीं, तो इस तरह का सेलिब्रेशन शायद हो नहीं सकता। But at that point in you know the attempt for November 2018, the rank 4 was the best rank in the hostel until then. They wanted to celebrate. तो sir literally when I came to the hostel, बाहर बहुत सारे स्टूडेंट्स आ रखे थे, करीबन 100-150 स्टूडेंट्स होंगे जो उस hostel में ही रहते थे, कुछ तो मेरे फ्रेंड्स ही थे। और उन्होंने मेरे को वहाँ बाहर से कंधे में बैठा करके अंदर लाया, और फिर हम उसके बाद इतनी देर तक ढोल पे नाचे हैं। और मैं तो बहुत खुश था ही, उसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग भी थे जो सीए बन गए थे, वो भी बहुत खुश थे। और सब लोग थे सर जो ये देख रहे थे कि हाँ ये सीनियर है, we will you know this is a good place to live and we will also aim for a good rank and better rank and you know live that kind of you know that feeling at that moment. But the point that I'm trying to drive out of all these things, you know, which is probably relevant for you, is first, I wanted to share happiness. Okay, I wanted to share that that feeling, if through any way I can convey it all it to you all. तो जो लोग अभी रिजल्ट का वेट कर रहे हैं उनकी एक्साइटमेंट थोड़ी बढ़ा, बढ़ाने के लिए, और जो लोग अभी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनका मोटिवेशन थोड़ा बढ़ाने के लिए। दूसरा पॉइंट मेरा ये है सर, मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ यार, देखो CA Final के लिए 4 से 5 महीने सभी को मिलते हैं, ठीक है। उसमें कुछ लोग एक ग्रुप देते हैं, कुछ लोग दो ग्रुप देते हैं, कुछ लोग दो ग्रुप दे करके रैंक लाते हैं। I think the difference in all the 3 results is all because of your decision. वो आप ही होते हो जो डिसाइड करते हो एक ग्रुप दूंगा, वो आप ही होते हो जो डिसाइड करता हूँ बोथ ग्रुप दूंगा, वो आप ही होते हो जो डिसाइड करता हूँ मैं अपना अटेम्प्ट डिफर करूंगा। It all depends on your result, because sir last में मेहनत तो उतनी ही करनी पड़ती है, right. So I just want to tell one point that when you are preparing for your CA final now, aim for nothing but a rank, okay? And let me just be clear when I say that. I know I'm not saying that एकदम स्पेसिफिकली टारगेट फॉर अ रैंक और इतनी डेडिकेशन से पढ़ो कि अगर रैंक नहीं आएगा तो डिसपॉइंट हो गए। मैं बस एक ही चीज बोल रहा हूं, पढ़ाई उतनी करो जितना एक रैंक होल्डर जो रैंक 1 लाने वाला है वो पढ़ाई कर रहा है, और उम्मीद उतनी ही रखो जितना एक स्टूडेंट 400 लाने वाला है उतना रख रहा है। आप सबसे ज्यादा खुश रहोगे। क्यों sir? You have to work your work as much as you can, but at the same time expect the least. That is when you find the right balance, sir. मैंने hostel में ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो ये सोचते हैं कि उनको रैंक आएगा, चाहते हैं रैंक आएगा, पढ़ाई करते हैं रैंक आएगा, उनको 490 500 मार्क्स आते हैं, लेकिन 10-12 मार्क्स से रैंक चूक जाती है, वो अपने पास को भी सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, which is not the right thing guys, because CA बनना अपने आप में उतनी बड़ी बात है, let alone rank.
So the point is, aim for a rank, prepare like a rank holder, but do not expect a rank. Expect whatever you get will be the best and what you deserve, but prepare hard enough to ensure that अगर मौका लगा, अगर रैंक बट रहा हो तो सबसे पहले मेरे को मिल जाना चाहिए, क्योंकि मैंने उस तरह की मेहनत की है। ओके, और अगर अभी आपको समझ आ गया हो तो मेरे को बता देना उस वीडियो में मैं कौन सा था, अगर आपने देखा हो तो। Thanks a lot for watching.